तो शुरू करी तो आज की इस video में हम बात करेंगे poco के बारे में। poco का एक न्यू स्मार्टफोन बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च होने वाला है और इस स्मार्टफोन का नाम है Poco F3 GT lite। ये जो स्मार्टफोन है ये चाइना में कुछ ही टाइम पहले लॉन्च हुआ है, जो कि Xiaomi के नाम में लॉन्च हुआ है और ये जब इंडिया में लॉन्च होगा ये poco में रीब्रांड होकर लॉन्च होगा। और आज की इस video में हम इसी फ़ोन की फुल इन्फॉर्मेशन के बारे में जानेंगे। उसके साथ ही बात करें कब और एग्जैक्टली कितने प्राइस के अंदर ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च होगा। तो आप अगर इस बारे में कुछ जानना चाहते हो इस video को एंड तक जरूर देखना। और video को शुरू करने से पहले इस video की लाइक रेट को रख लेते हैं। इस video का लाइक टारगेट है 500, आई होप आप लोग कंप्लीट कर दोगे। तो शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले इस स्मार्टफोन की डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से हम लोग शुरुआत करते हैं। डिज़ाइन आपको एक ग्लास का मिलेगा जिसके अंदर जो फ्रेम दिया जाएगा ये आपको प्लास्टिक के अंदर दिया जाए। सामने की तरफ आपको छोटा सा पंचोल की डिस्प्ले होगा जो कि सेंटर के अंदर होगा और इसके अंदर आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 85% से ज़्यादा होगा। देखा जाए इसका लुक आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा और बिल्ड क्वालिटी भी आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा। इसके अंदर जो कैमरा की कटआउट मिलता है ये आपको थ्री रेयर कैमरा होगा और जो कैमरा की कटआउट में थोड़ा सा यूनिक चीज़ आपको देखने को मिलता है। बात करें इसका फुल स्पेक्स के बारे में, इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले दिए गए सबसे पहले इसके बारे में बात कर लें। इसके अंदर 6.67 इंचेस का आपको एक फुल एच डी ओलेड का आपको एक स्क्रीन मिलता है जिसके अंदर 395 का पी पी आई मिलता है और इसके अंदर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 480 का टच सैम्पलिंग रेट मिलेगा। एच डी आर टेन प्लस की सपोर्ट के साथ आएगा और 500 की टिपिकल ब्राइटनेस आपको देखने को मिलेगा। तो देखा जाए डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा और इसकी प्राइस मैं आपको लगे हाथ बताना चाहूँगा। इसका प्राइस अंडर ट्वेंटी थाउजेंड होगा। तो अंडर ट्वेंटी थाउजेंड अगर देखा जाए डिस्प्ले की इतना अच्छा स्पेक्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिलता है। इसको अगर आप कंपेयर करके देखोगे रियलमी की जो न्यू सीरीज़ लॉन्च हुआ है या रेडमी की जो न्यू सीरीज़ लॉन्च हुआ है उसकी कंपेरिजन में इसके अंदर डिस्प्ले आपको अच्छा देखने को मिलता है। बात करें इसका प्रोसेसर के बारे में, इसके अंदर मीडियाटेक डायमेंसिटी 1100 का चिप देखने को मिलता है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है। और परफॉर्मेंस के नाम में इसके अंदर फोर कोर दिए गए जो कि परफॉर्मेंस के लिए 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में क्लॉक मिलता है कॉर्टेक्स की ए सेवेंटी एट कोर के साथ और फोर कोर आपको एफिशिएंसी के लिए दिए गए। तो परफॉर्मेंस में भी कोई आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके अंदर L P D R four X का रैम की टेक्नोलॉजी मिलेगा जो कि eight G B one twenty eight G B storage के साथ आएगा। इसके अंदर U F S three point one का स्टोरेज टाइप मिलेगा। तो देखा जाए आपको स्टोरेज टाइप और रैम की जो आपको सपोर्ट मिलता है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिलता है। तो परफॉर्मेंस के मामले में कोई आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। और आप अगर इस चिपसेट के साथ और भी चिपसेट का कंपैरिजन देखना चाहते हो तो आप ज़रूर से नीचे कमेंट कर सकते हो और इस चैनल को आप सर्च करके देख सकते हो। इस चैनल में मैंने इसी चिपसेट के रिलेटेड सभी चिपसेट के साथ कंपेरिजन video डाला हूँ, तो आप अगर देखना चाहते हो तो आप ज़रूर से जाके देख सकते हो। बात कर लें कैमरा के बारे में, ट्रिपल रेयर कैमरा मिलता है जिसके अंदर आपको sixty four M P, eight M P और टू एम पी का थ्री एयर कैमरा मिलता है। फोर के आप थर्टी एफ पी एस तक निकल सकते हो, जिसके अंदर आपको ई I S का सपोर्ट मिलता है। कैमरा मॉडल आपको ठीक ठाक मिलता है। मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि इसके अंदर लाजवाब आपको कैमरा की मॉड्यूल दिए गए और कैमरा आपको डिसेंट देखने को मिलता है, जो कि प्राइस को अगर कंसीडर किया जाए। फ्रंट कैमरा के बारे में अगर बात की जाए, सिक्सटीन एम पी का फ्रंट कैमरा मिलता है, जिसके अंदर आप फुल एच डी थर्टी एफ पी एस तक ही निकल सकते हो। फ्रंट के तरफ ना आपको ई I S का सपोर्ट मिलता है, ना आपको वाई एस का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है। सॉफ्टवेयर अपडेट में इसमें अंदर ई I S दिया जा सकता है, लेकिन मिलेगा या नहीं मिलेगा इसके बारे में अभी तक कॉन्फर्मेशन अवेलेबल नहीं है। बात करें इसका बैटरी कर में, इसके अंदर 5065 वाट का फास्ट आपको बैटरी मिलता है, जिसके अंदर 67 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है। तो देखा जाए आधा घंटे के अंदर ये zero to hundred percent charge हो जाएगा और इसके अंदर जो बैटरी मिलता है ये भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है। इसके अंदर एंड्रॉयड 11 मिलता है और इसके अंदर ई एम यू आई आपको 12.5 आपको देखने को मिलता है, जो कि देखा जाए अच्छा खासा आपको मिलता है और लेटेस्ट आपको एंड्रॉयड की फीचर आपको भी इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। बात कर ले इसका प्राइस के बारे में, इसका प्राइस 22,000 से नीचे होगा और इंडिया में जब आएगा इसका प्राइस लगभग 20,000 से नीचे होगा, 19,999 रुपया मान के चल सकते हो। ये दो वेरिएंट के अंदर आएगा, eight G B one twenty eight G B storage के साथ और उसके साथ ही twelve G B two fifty six G B storage के साथ। तो देखा जाए अच्छा खासा आपको ये फ़ोन आपको देखने को मिलता है। और मैं आपको बताना चाहूँगा, आप अगर ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर फ़ोन खरीदना चाहते हो, इस फ़ोन को आप पिक कर सकते हो, ये आपके लिए अच्छा खासा फ़ोन हो सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करना और जाते आते ज़रूर से कमेंट कर जाना इस फ़ोन को क्या परचेस करना चाहोगे या नहीं चाहोगे। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video पर, तब तक के लिए बाय बाय।